हार्ट-बाइपास सरच रि extras की एडवांस टकनीक लीमा-रीमावाई टकनीक से मरीजों को मिले अब रहत मेरा परपुस है पुब्लिक को अवेर करना की हार्ट के ऑपरेशन्स के लिए एक ऐसी टकनीक अभेलेेबल है जो repeat operations को repeat interventions को बचाती है यंग patients के लिए especially और इस procedure की longevity जो है कम से कम 20-25 साल है 20-25 साल इस treatment के बाद मरीज 20-25 साल disease free रह सकता है तो यंग patients के लिए बहुत ही अच्छी टेकनीक है लीमा रीमा वाई total arterial grafting इसको बोलते है जैसे आम तोर पे bypass surgery में आपने सुना होगा कि पैर से नाडिया निकालते है या हाथ से नाडिया निकालते है उन नाडियों की life जो है वो 8-10 साल होती है 8-10 साल में ये नाडियां खतम हो जाती है और फिर second bypass या second intervention की जुरूरत पढ़ती है मरीज को जो ये टेक्निक है लीमा रीमा वाई टोटल अटल ग्राफ्टिंग इसमें जो हमारे conduits हम यूज कर रहे हैं इनकी life जो है 20 से 25 साल है तो किसी भी एक middle agent 50 साल के आदमी का अगर हम operation करते हैं तो शायद ही इसको जिंदगी में कभी वापस operation या intervention के जुरूद पढ़े इस टेक्निक के साथ lifestyle लोगों के ऐसा हो गया है and sedentary lifestyle which has mainly contributed to increase in the incidence of this disease and इसके साथ जो awareness वो बढ़ गई है detection बहुत जादा होने शुरू हो गई है जो पहले detect नहीं होती थे cases वो अब detect होना शुरू हो गई है and plus lifestyle तो खराब हो गई है रहना सेना living जो है वो बहुत erratic हो गई है उस वज़ेसे ये disease काफी surface कर गई है जो risk factor है risk status है वो Indians में काफी high है compared to rest of the populations all over the world Indians में रिस्क सबसे ज़्यादा है so that is because of genetic make up of the population plus because of lifestyle changes like sedentary lifestyle very rich diet smoking particularly smoking उन जब की वज़ा से Indian young population में risk of disease is very high prevention तो there is no absolute prevention prevention का तो यही basic तरीके हैं जो regular exercise low fat diet prevention to avoid smoking and all बाकी कोई blood pressure है sugar है इस अब की जो cholesterol है उनका early detection early treatment, proper treatment so that is how those are the things which are in our hands ठीक है, beyond that it is not in our hands देखिये इस टेक्नीक में यह है भी जो जैसे डॉक्टर जिंदल ने बताया भी जो लेक की वेन्स होती है ना वो दस एक साल में दुबारा उसमें बिमारी आ जाती है लेकिन अगर हम चाती के अंदर से अच्छा खून देने वाले नाडियां यूज करें बाइपास करने के लिए तो उसकी life around 20 से 25 साल है डॉक्टर जिंदल पिछले पांचे साल से यह टेक्नीक कर रहे हैं और शेयर के दूसरे काडियोलेजिस भी अपने जो खास मरीज हैं जिनको वो समझा सकते हैं वो हमारे हॉस्पिटल में भेजते हैं आप किसी से भी पूछ सकते हैं तो जो पीपल अवेर हैं उनके लिए यह एक नई टेक्नीक बहुत फाइदे बंद है बिकॉस बार-बार सजरी इस वरी नॉट गूट थिंग तो हैपन एंड मुश्किल भी है तो पहली बार में अगर जब सजरी हो रही है यह विली टेक्नीक यूज करी जाए तो पेशेंट के लिए अच्छा है पर पेशेंट को अपना लाइफस्टाइल भी मेंटेन करना उसके बाद भी यह नहीं भी सर्जरी हो गई है तो अब बीस साल चलेगा ही चलेगा इस अपार्ट फॉर्म दैट विए पेशेंट के लिए बहुत हो गया मुझे अपना लाइफस्टाइल भी ठीक करना है तो इसमें यह हेल्फुल है यह जो लेटेस्ट टेक्नीक है इसमें सर्जिकल मॉर्मिडिटी जो सर्जिकल रिस्क है वो काफी कम हो गया है लेट मी टेल यू फर्स्वान धिक की बाइपास सर्ज्री जैसे पहले बहुत बड़ा हुआ माना जाता था वो अभी ऐसा है नहीं बाइपास सर्ज्री बहुत ज़्यादा सेफ है जैसे की सर ने बताया 99% सक्सेस रेट है और प्लस इसमें जब अब सर्जिकल चीजें कम कर जी एक सर्जीकल इंट्रेवेंशन कम हो गया है हातों पैरों पे कट नहीं लग रहा है पेशेंक को तो इसे इंटेंस हुच मेरे लिए पेशेंट की रिकवरी देखना बहुत असान हो गया है वेशाँ बहुत ज़ल्दी रिकवर करता है सेक्ट थर्डी आप लोग को चला द मेरा हाड़ली जीज है इसके बाद ऑपरेशन के लिए यह नई टेकनिक है उसके बारे मैं मेरे क्यों इंटरनेट से आजियन कारी जेंचारी निली विसके बाद मैं सच्करने लगा कि यहां पे कौन इस परेशन को करता है फिर फिर मेरे को कि सी डॉक्तर से ही पता लगा और अभी मेरे को लगबग दो महीने हो गए हैं अपरेशन के बाद अभी मैं बिल्कुल ठिक खिल कर रहा हूँ और चल फिर रहा हूँ और कोई परेशानी नहीं है